इसको याद करना इसको नमन करना हर भारतिये को गर्व से भर देता है और इस विविदता के अनुभव का अउसरतों हमेशा ही अभिभूत कर देने वाला आनंद से भर देने वाला एक प्रकार से प्रेरणा का पुष्प होता है कुछ दिनों पहले मैंने दिल्ली के हुनरहाट में एक छोटी सी जगह में हमारे देश की विशालता, संस्कृति, परंपराओं, खानपार, अज्यजबातों के विवित्ताओं के दर्शन किये पारंपारिक वस्त्र, हस्त शिल्प, कालिन, बरतन, बांस और पीतल के उत्पाद, पंजाब की फुलकारी, आंद प्रदेश का शांदाल लेधर का काम, तमुलनाडू की खुपसरत पैंटिंग्स, उत्तर प्रदेश के पीतल के उत्पाद, बधोई की कालिन, कश के कौपर क उत्पाद, अनेक संगीत वाद्य यंत्र, अंगिनत बाते, समुचे भारत की कला और संस्कृति की जलक, वाकई अनोखी ही थी, और इनकी पीछे, सिल्पकारों की साधना, लगन, और अपने हुनर के पती प्रेम की कहानिया भी, बहुत ही इंस्पारिंग होती है, हुनर हाट में एक दिव्यांग महिला की बाते सुनकर बड़ा संतोस हुआ, उन्होंनों मुझे बताया, कि पहले वो फुटपाद पर अपनी पेंटिंग्स बेचती थी, लेकिन हुनर हाट से जुडने के बाद, उनका जीवन बदल गया, आज वो नकेवल आत्मनिर्भर है, बड़कि जोनों ने खुट का एक घर भी खरिज लिया है, उनर हाट में मुझे कई और सिल्पकारों से मिलने और उनसे बात्चित करने का अउसर भी मिला, मुझे बताया गया है कि उनर हाट में भाग लेने वाले कारीगरों में पचास प्रतिशत से अधिक महिलाए है, और पिछले त परश्व में हुनर हाट के मादिम से लगभग तिन लाग कारीगरों सिल्पकारों को रोजगार के अनेक अउसर मिले हैं, हुनर हाट कला के प्रदर्शन के लिए एक मन तो है ही है, साथ ही साथ यह लोगों के सपनों को भी पंक दे रहा है, एक जगह है जहां इस देश की वि वित्ता भी है, वहाँ एक ही लाइन में इडली डोसा, छोले भटूरे, दाल बाटी, खमन खाडवी नजाने क्या क्या था, मैंने खुद भी बहाँ बिहार के स्वादिश लिटी चोखे का अनन लिया, बरपूर अनन लिया, भारत के हर हिस्से में ऐसे मेले प्रदर्शन्यो का आविजन होता रहता है, भारत को जानने के लिए, भारत को अनुभव के लिए, जब भी मुका मले, जरूर जाना चाहिए, एक भारत रिष्ट भारत को जी भर जीने का यावसर बन जाता है, आप न सिर्फ देश की कला और संस्कृति से जुड़ेंगे, बरकि आप देश क जी महंति कारिगरों की विशेश कर महिलाओं की समरुत दि में भी अपना योगनात दे सकेंगे, जरूर जाहिए, मेरे प्यारे देश-वाशियों, हमारे देश के महान परंपराए, हमारे पूर्वजों ने हमें जो विरासत में दिया है, जो सिक्षा और दिक्षा हमें मिली जिसमें जीव मात्र के प्रती दया का भाव प्रकृती के प्रती अपार प्रेम ये सारी बाते हमारी सांस्कृतिक विरासत है और भारत के इस वातावर्ण का आतित्थ लेने के लिए दुनिया भर से अलग-अलग प्रजातियां के पक्षी भी हर साल भारत आते हैं भारत पूरे साल कई मागरेटरी स्पीसिस का भी आश्चाना बना रहता है और ये भी बताते हैं कि ये जो पक्षी आते हैं पांसो से भी जादा अलग-अलग प्रकार के और अलग-अलग इलाके से आते हैं पिछले दिनों घांधी नगर में कॉप 13 कंवेंशन जिसमें इस विशेवर काफी चिंतन हुआ मनन हुआ मन्थन भी हुआ और भारत के प्रयासों के काफी सरहना भी हुई साथ को यह हमारे लिए गर्व की बात है कि आने वाले तीन वर्षों तक भारत माइग्रेटरी स्पीसीज पर होने वाले कॉप कंवेंशन के अध्यक्ष्था करेगा इस अवसर को कैसे उप्योगी बनाए इसके लिए आप अमने सुझाव जरूर भेजें कॉप कंवेंशन पर हो रही इस चर्चा के बीच मेरा ध्यान मेगाले से जुड़ी एक अहम जानकारी पर भी गया हाली में बायोलोजिस्ट ने मचली की एक ऐसी नई प्रजाति की खोच की है जो केवल मेगाले में गुफाओं के अंदर पाई जाती है माना जा रहा है कि यह मचली गुफाओं में जमीन के अंदर रहने वाले जल जीवों की प्रजातिकों में से सबसे बड़ी है कि मचली ऐसी घहरी और अंदेरी अंडरग्राउंड क्वेव्ज में रहती है जहां रोशनी भी शाहिद ही पहुच पाती है वज्यानिक भी इस बात से आफ्चेरे चकीत है इतनी बड़ी मचली इतनी गहरी गुफाओं में कैसे जीवित रहती है यह एक सुख़द बात है कि हमारा भारत और विशेश तोर पर मिगाल है एक दुरलब प्रजाती का घर है यह भारत की जय विभीता को एक नया आयाम देने वाला है हमारे आसपास ऐसे बहुत सारे अजूबे हैं जो अब भी अंडिस्कवर्ड है इन अजूबों का पता लगाने के लिए खोजी जुनुन जरूरी होता है महान तमिल कवेत्री अब्वेयर ने लिखा है कटद कैमानवू कल्लादरू उडगडवू कटद कैमनअडव कल्लाद ओलाडव इसका अर्थ है कि हम जो जानते हैं वो महच एक मुठी भर रेत है लेकि जो हम नहीं जानते हैं वो अपने आप में पूरे ब्रह्मान के समान है इस देश की विवित्ता के साथ भी ऐसा ही है जितना जाने उतना कम है हमारी बायो डावर्सिटी भी पूरी मानवता के लिए अनोखा खजाना है जिसे हमें संजोना है, सहुरक्षित रखना है और एक्स्प्लोर भी करना है मेरे प्यारे युवा साथियों, इन दिनों हमारे देश के बच्चों में, युवाओं में साइन्स और टेक्नोलोजी के प्रती रुची लगातार बढ़ रही है अंत्रीक्ष में रिकोर्ड सेट्रिलाइट का प्रक्षेपन, नईने रिकोर्ड, नईने एमिशन हर भारतिये को गर्व से भर देते हैं जब मैं चंद्रियान टू के समय बैंगलूरू में था तो मैंने देखा था कि वहाँ उपस्तित बच्चों का उत्सा देखते ही बनता था निंद का नाम और निशान नहीं था एक प्रगार से पूरी रात वो जागते रहे उनमें साइन्स, टेक्नोलोजी और इनोगेशन को लेकर जो उत्सुकता थी वो कभी हम भूल नहीं सकते हैं बच्चों के, युवाओं के इसी उत्सा को बढ़ाने के लिए उनमें साइन्टिफिक टेंपर को बढ़ाने के लिए एक और व्यवस्ता शुरू हुई है अब आप स्री हरी कोटा से होने वाली रॉकेट लाँचिंग को सामने बैठ कर देख सकते हैं हाली में इसे सब के लिए खोल दिया गया है विजिटर्स गैलेरी बनाई गई है जिसमें दसजार लोगों के बैठने की ववस्ता है इसरों के वेब साइट पर दिये गए लिंक के जरिये आनलाइन बुकिंग भी कर सकते हैं मुझे बताया गया है कि कई स्कूल अपने विध्यार्थियों को रोकेट लाँचिंग दिखाने और उन्हें मोटिवेट करने के लिए टूर पर भी ले जा रहा है मैं सभी स्कूलों के प्रिंसिपाल और सिक्षकों सा अग्रह करूँगा कि हाने वाले समय में वेश का लाब जरूर उठाए साथियों मैं आपको एक और रोमांचिक जानकारी देना चाहता हूँ मैंने नमो एप पर जारखन के दनबात के रहने वाले पारस का कमेंट पढ़ा पारस चाहते हैं कि मैं इस्रों के यूविका प्रोग्रेम के बारे में यूवा साथियों को बताऊं यूवाओं को साइंस से जोडने के लिए यूविका इस्रों का एक बहुती सरहानिय प्रयास है 2019 में यह कारकम स्कूली स्टूडिन्स के लांच किया गया था यूविका का मतलब है यूवा विज्ञानी कारकम यह कारकम हमारे वीजन जय जवान, जय किसान, जय विग्ञान, जय अनुसंधान के अनुरूप है इस प्रोग्रेम में अपने एक्जाम के बाद छुट्टियों में स्टूडन्स इस तरों के अलग अलग सेंटर्स में जाकर स्पेश टेकनोलोजी, स्पेश साइन्स और स्पेश अप्रिकेशन के बारे में सिखते हैं आपको यदि यह जानना है, ट्रेनिंग कैसी है, किस प्रकार की है, कितनी रोमांचक है पिछली बार जिन्हों ने इसको अटेंड किया है, उनके एक्ष्पिरियंस अवश्च पढ़ें आपको खुद अटेंड करना है, तो इस तरों से जुड़ी युविका की वेबसाइट पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं मेरे युवासाथियों, मैं आपके लिए बताता हूँ, वेबसाइट का नाम लिख लिजिए और जुरूर आज ही विजिट कीजिए www.uvika.isro.gov.in लिख लिए आना, मेरे प्यारे देशवासियों, 31 जनवरी 2020 को लदाग की खुबसरत वादियां एक एहतियासिक गटना की गवाव बनी लेहके कुशोक बकुला रिमपोचे एरपोर्ट से भारतियों वायु सेना के AN-32 विमान ने जब उडान भरी तो एक नया इतिहास बन गया इस उडान में 10% इंजियन बायो जेट फ्यूल का मिश्रन किया गया था ऐसा पहली बार हुआ जब दोनों इंजिनों में इस मिश्रन का इस्तिमाल किया गया यही नहीं लेके जिस हवाई अड़े पर इस विमान ने उडान भरी वह नकेवल भारत में बलकि दुनिया में सबसे उचाई पर स्थीत एरपोर्ट में से एक है खास बात यह है कि बायो जैट फियल को नौन एडिवल टी बॉन ओइल से तयार किया गया है इसे भारत के विविन आदिवासी इलाकों से खरीद दे जाता है इन प्रयासों से नकेवल कारवन के उस्तरजन में भी कमी आएगी बलकि कच्चे तेल के आयात पर भी भारत के निर्फरता कम हो सकती है मैं इस बड़े कारे में जुटे सबी लोगों को बढ़ाई देता हूँ विशेश रुप से CSIR, Indian Institute of Petroleum देरादून के विज्यानिकों को जिन्नों ने बायो फ्यूल से विमान वड़ाने की तकनीक को संभ़ो कर दिया उनका ये प्रयास मेकिन इंडिया को भी ससक्त करता है मेरे प्यारे देश्वासियों हमारा नया भारत अब पुरानी अप्रोच के साथ चलने को तयार नहीं है खास तौर पर न्यू इंडिया की हमारी भेने और माताएं तो आगे बढ़कर उन चुनोदियों को अपने हाथों में ले रही है जिन से पुरे समाज में एक सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिल रहा है बिहार के पुर्णिया की कहानी देश भर के लोगों को प्रेणा से भर देने वाली है ये वो इलाका है जो दसकों से भाड की त्रासदी से जूचता रहा है ऐसे में यहां खेती और आएक के अन्य संसाधनों को जुटाना बहुत मुश्किल रहा है बगर इनी परिस्तित्यों में उर्णिया की कुछ महिलाओं ने एक अलग रास्ता चुना साथियों पहले इस इलाके की महिला है शहतूत या मलवरी के पेड़ पर रेशम के किडों से कोकून तयार करती थी जिसका उन्हें बहुत मामूली दाम मिलता था जबकि उसे घरीदने वाले लोग इनी कोकून से रेशम का धाका बनाकर मोटा मुनाफ़ा कमाते थे नेकिन आज उन्हें की महिलाओं ने एक नई शुरुवात की और पूरी तस्वीर ही बदल करके रख दी इन महिलाओं ने सरकार के सयोग से मलबरी उत्पादन सम्हू बनाए इसके बाद उन्हें ने कोकून से रेशम के धागे तयार किये और फिर उन धागों से खुदी साडिया बनवाना भी शुरू कर दिया आपको जानकर के हरानी होगी कि पहले जिस कोकून को बेच कर मामूली रेकम मिलती थी वही अब उससे बनी साडिया हजारों रुप्यों में भीक रही है आदर्श जिवी का महला मलबरी उत्पादन समू की दीदियों ने जो कमाल की है उसका असर अब कई गावों में देखने को मिल रहा है पुर्णिया के कई गावों के किसान दीदिया अब न केवल साडिया तियार कर वा रही है बलकि बड़े मेलों में अपने स्टॉल लगाकर बेज भी रही है एक उदारण कि आज की महला नई शक्ति नई सोच के साथ किस तरह नए लक्षों को प्राप्त कर रही है मेरे पैरे देश वास्यों हमारे देश की महलाओं हमारे बेटियों की उद्दम शिल्ता उनका सास हर किसी के लिए गर्व की बात है अपने आसपास हमें अनेकों ऐसे उदार मिलते हैं जिनसे पता चलता है कि बेटियां किस तरह पुरारी बंदिसों को तोड रही हैं नई उचाई प्राप्त कर रही हैं मैं आपके साथ 12 साल की बेटी काम्या कार्थिकेन की उपलब्दी की चर्ता जरूर करना चाहूंगा काम्या ने सिर्फ 12 साल की उम्र में ही माउंट एकोन कागुआ उसको फते करने का कारणामा कर दिखाया है यह दक्षिन अमेरिका में एंडी परवग की सबसे उची चोटी है जो लगबग साथ हजार मीटर उची है हर भारतियों को यह बात चू जाएगी कि जब इस महिने की शुरुवात में काम्या ने चोटी को फतह किया और सबसे पहले वहां हमारा तिरंगा फैराया मुझे यह भी बताया गया है कि देश को गवरवानुइत करने वाली काम्या एक नए मिशन पर है जिसका नाम है मिशन साहस इसके तहट वो सभी महाद्विपों की सबसे उची चोटियों को फतह करने में जुटी है इस अभ्यान में उसे नौर्थ और साउथ पॉल्स पर स्की भी करना है मैं काम्या को मिशन साहस के लिए अपनी शुब कामनाई देता हूँ वैसे काम्या की उपलब्दी सभी को फिट रहने के लिए प्रेजित करती है इतनी कम उम्र में काम्या जिस हुचाई पर पहुची है उसमें फिटनेस का भी बहुत बड़ा योगदान है अनि जो देश फिट है वो हमेशा हीट भी रहेगा वैसे आने वाले महिनों तो एडवेंचर स्पॉर्ट्स के लिए भी बहुत उपयुक्त है भारत की जियोग्राफी ऐसी है जो हमारे देश में एडवेंचर स्पॉर्ट्स के लिए धेरों अवसर प्रदान करती है एक तरब जहां उंचे उंचे पाड़ है तो वहीं दूसरी तरब दूर दूर तक फैला लगिस्तान है एक और जहां घने जंगलों का बसे रहा है तो वहीं दूसरी और समुद्र का असीम विस्तार है इसलिए मेरा आप सबसे विशेश आगरा है कि आप भी अपनी पसंद की जहाँ अपने रूची की एक्टिविटी चूने और अपने जीवन को एडवेंचर के साथ जुरूर जोड़े जिन्दगी में एडवेंचर तो होना ही चाहिए ना वैसे साथियों बारा साल की बेटी कामिया की सफलता के बाद आप जब 105 वर्स की भागिरती अम्मा की सफलता की कहानी सुनेंगे तो और हैरान हो जाएंगे साथियों अगर हम जीवन में प्रगदी करना चाहते हैं विकास करना चाहते हैं कुछ करगुजरना चाहते हैं तो पहली शर्त यही होती है कि हमारे भीतर का विध्यार्थी कभी मरना नहीं चाहिए हमारी 105 वर्स की भागेरती अम्मा हमें यही प्रेणा देती है अब आप सोच रहे होंगे कि भागेरती अम्मा कौन है भागेरती अम्मा केरल के कुलम्म में रहती है बहुत बच्पन में ही उन्होंने अपने मा को खो दिया चोटी उम्र में शादी के बाद पती को भी खो दिया लेकिन भागेरा थी अम्मा ने अपना होसला नहीं खोया अपना जज़वा नहीं खोया दस साल से कम उम्र में उन्हें अपना स्कूल छोड़ना पुला था 105 साल की उम्र में उन्होंने फिल स्कूल शुरू किया पढ़ाई शुरू की इतनी उम्र होने के बावजूद भागेरा थी अम्मा ने लेवल फोर की परिक्षा दी और बड़ी बेसबरी से रिजल्ट का इंतजार करने लगी उन्होंने परिक्षा में 75 प्रतिशत अंक प्राप्त किये इतना ही नहीं गणित में तो 70 प्रतिशत अंक हासिल किये अम्मा अब और आगे पढ़ना चाहती है आगे की परिक्षाइद देना चाहती है जाहिर है भागे रथी अम्मा जैसे लोग इस देश की ताकत है पेरणा की एक बहुत बड़ी स्रोथ है मैं आज विशे सुप से भागे रथी अम्मा को परणाम करता हूँ साथियों जीवन के विपरित समय में हमारा होसला हमारी इच्छा सकती किसी भी परिस्थिती को बदल देती है अभी हाल ही में मैंने मिडिया में एक ऐसी स्टोरी पड़ी जिसे मैं आप से जरूर शेर करना चाहता हूँ ये कहानी है मुरादाबाद के हमीरपूर गाउं में रहने वाले सल्मान की सल्मान जन्म से ही दिव्याग है उनके पैर उन्ने साथ नहीं देते हैं इस कठनाई के बावजुद भी उन्होंने हार नहीं मानी और खुद ही अपना काम शुरू करने का फैसला किया साथी ये भी निष्टे किया कि अब वो अपने जैसे दिव्याग साथियों की मदद भी करेंगी फिर क्या था सल्मान ने अपने ही गाउं में चपल और डिटरजिन बनाने का काम शुरू कर दिया देखते ही देखते हुनके साथ तीस दिव्याग साथी जुड़ गए आने का फैसला किया खास बात यह है कि सर्मान ने साथी दिव्याग जनों को खुदी ट्रेनिंग दी अब यह सब मिलकर मैनिफेक्टरिंग भी करते हैं और मार्केटिंग भी अपनी महनत से इन लोगों ने न केवल अपने लिए रोजगार स्वनिशित किया बलकि अपनी कमपनी को भी प्रफिट में पहुँचा दिया अब ये लोग मिलकर दीन भर में डेड़ सो जोड़ी चपने तयार कर देते हैं इतना ही नहीं सलमान ने इस साल सो और दिव्यागों को रोजगार देने का संक्र भी लिया है मैं इन सब के होसले उनके उद्ध्यमसिलता को सैलिट करता हूँ ऐसी ही संकल को शक्ती गुजरात के कच इलाके में अजरक गाउं के लोगों ने भी दिखाई हैं साल 2001 में आये विनाश का दिभूकम के बाद सभी लोग गाउं छोड़ रहे थे तभी इस्माईल खत्री नाम के सक्ष ने गाउं में ही रहे कर अजरक प्रिंट की अपनी पारमपरिक कला को सहजने का फैसला लिया फिर क्या था देखते ही देखते प्रकृती के रंगों से बनी अजरक कला हर किसी को लुभाने रगी और ये पूरा गाउं हस्त सिल्व की अपनी पारमपरिक वीधा से जूड़ गया गाउं वालों ने न केवल सैंक्रो वर्ष पुरानी अपनी सकला को सहजा बलकि उसे आधुनिक फैसन के साथ भी जोड़ दिया अब बड़े डिजाइनर बड़े डिजाइन समस्तान अजरक प्रिंट का इस्तमाल करने लगे हैं गाउं के परिश्रमी लोगों की वज़े से आज अजरक प्रिंट एक बड़ा ब्रेंड बन रहा है दुनिया के बड़े खरिदार इस्प्रिंट की तरफ आकरशित हो रहे हैं मेरे पहरे देशवाचियों हाली में देश भर में महाशिवरात्री का पर्व मनाया गया है भगवान शीव और माता पार्वति का आशिरवाद देश की चेतना को जागरूत किये हुए हैं महाशिवरात्री पर भोले बाबा के आशिरवाद आप पर बना रहे हैं आपकी हरमना कामना शीव जी पूरी करें आप उर्जावान रहें स्वस्त रहें सुके रहें और देश के प्रति अपने कर्तव योग का पानन करते रहें साथ्यों महासिवरात्र के साथ ही वसंत रूत्य की आभावी दिनों दिन अब और बढ़ती जाएगी आने वाले दिनों